Hello student, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे क्लास सिक्स में मैथ NCERT Exemplar का chapter number four fraction and decimals. Question number forty seven दे रखा है फ्रैक्शंस फिफ्टीन अपॉन में thirty nine and forty five upon one hundred seventeen are equivalent fraction. ये दोनों इक्विवेलेंट है या नहीं है, ये हमें वेरीफाई करना है। तो देखो दोनों फिफ्टीन अपॉन में थर्टी नाइन इक्वल में फोर्टी फाइव अपॉन में सेवन वन हंड्रेड सेवनटीन। अगर आपका ये फ्रैक्शन छोटा होता दिखे तो आप इनको छोटा कर ले, ज़्यादा बेस्ट होगा, उससे हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करने में आसानी होगी। इन दोनों में थ्री का डिवाइड जा रहा है, कैसे पता लगा? वन और फाइव सिक्स तीन की टेबल में आता है, नाइन और थ्री ट्वेल्व थ्री की टेबल में आता है, तो दोनों में थ्री का डिवाइड चला जाएगा। थ्री फाइव से फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री से नाइन। इन दोनों में भी थ्री का डिवाइड जा रहा है, कैसे पता लगा? चार और पाँच नौ, नौ भी तीन की टेबल में आता है, सात और एक आठ, एक नौ, वो भी तीन की टेबल में आता है। तीन का डिवाइड दिया, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, तीन तीन नौ, तीन एम सत्ताईस, ठीक है। दोनों में अभी भी तीन का डिवाइड जा रहा है, और डिवाइड कर लो, फाइव अपॉन में थर्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, दोनों इक्वल आ गए, ठीक है। अगर दोनों इक्वल आ जाते तो ये क्या होंगे, इक्वलेंट फ्रैक्शन। या तो आप डिवाइड करके कर लो या फिर आप मल्टीप्लाई करके भी चेक कर सकते हो। जैसे इन दोनों को रखा forty five upon one hundred seventeen, cross multiply, ठीक है। लेकिन इसमें क्या थोड़ा टाइम ज़्यादा कंज्यूम हो जाता है। अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं और इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं तो मल्टीप्लाई करने में इनमें ज़्यादा टाइम लगेगा और इनमें भी टाइम लगेगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे सत्रह सौ पचपन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तब भी सत्रह सौ पचपन ही आएगा। तो चाहे तो आप ऐसे कर लो, चाहे आप ऐसे कर लो, दोनों केस में अगर इक्वल आ जाता है तो इक्वलेंट फ्रैक्शन होगा, ठीक है। Yes, fifteen upon thirty nine and forty five upon में one hundred seventeen are equivalent fraction, ठीक। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो गई तो स्टेटमेंट क्या होगी हमारी, ट्रू होगी। तो ये तो आपका मेथड नंबर वन हो गया और ये मेथड नंबर टू हो गया। दोनों में से जो आपको सूटेबल लगे उस मेथड से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अगला सवाल, sum of two fraction is always fraction. दो फ्रैक्शन को ऐड करने पे हमेशा एक फ्रैक्शन ही मिलेगा। चेक करते हैं। इसके लिए मैंने एक एग्जांपल ले लिया, मान लो टू बाय थ्री लिया मैंने और एक लिया वन बाय थ्री, दोनों ही फ्रैक्शन है। दोनों को ऐड करने पे क्या करें, फ्रैक्शन ही आएगा। चेक करते हैं, दोनों का बेस मैं तीन लिखा, दो प्लस एक तीन, तीन में तीन का डिवाइड दिया एक। अब एक तो कोई फ्रैक्शन नहीं है, ये तो एक होल नंबर है, फ्रैक्शन नहीं है। वन जो है वो एक होल नंबर है। फ्रैक्शन क्या होता है, इस तरीके से नोमिनेटर एंड डिनोमिनेटर फॉर्म को कहते हैं फ्रैक्शन। तो वन हमारा फ्रैक्शन ही एक होल नंबर है। क्वेश्चन क्या आ रहा है कि दो को ऐड करने पे फ्रैक्शन आएगा, फ्रैक्शन तो नहीं आया, क्या आया, होल नंबर आया।
इसीलिए गिवन स्टेटमेंट क्या हो जाएगी? फॉल्स। क्लियर? ये हमारा 48 का आंसर हो गया। 49, 49 में कह रहा है the result obtained by subtracting from a fraction from another fraction is necessarily a fraction. यहाँ पे ऐड करने पे फ्रैक्शन आना चाहिए था, यहाँ सब्ट्रैक्ट करने पे फ्रैक्शन आना चाहिए, सिर्फ इतनी सी बात कह रहा है। तो इसके लिए भी हमने एक एग्जांपल ले लिया। एग्जाम्पल लिया जैसे मान लो इलेवन बाई फाइव माइनस कर देंगे सिक्स बाई फाइव, दोनों का बेस सेम है फाइव, इलेवन माइनस सिक्स कितना है फाइव, फाइव में फाइव का डिवाइड दिया कितना आया वन, तो यहाँ पर भी वन ही आया, होल नंबर आया, फ्रैक्शन तो नहीं आया। और क्वेश्चन क्या कह रहा है, फ्रैक्शन ही आएगा, ज़रूरी है ऐसा होना, तो ये बात बिल्कुल गलत है, फॉल्स होगी। ये हमारा क्या है, होल नंबर है, फ्रैक्शन नहीं है, इसलिए क्या हो जाएगा फॉल्स। अब डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। फिफ्टी में बोला है if a whole number whole और object divide into the number of equal part, कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, चाहे तीन पार्ट, चार, पाँच, दस, पंद्रह, जितने मर्जी पार्ट में डिवाइड कर दिए। Then each part represent a fraction, तो हर एक पार्ट क्या रिप्रेजेंट करेगा, फ्रैक्शन रिप्रेजेंट करेगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने जैसे कि एक रेक्टेंगल लिया, इसको मैं डिवाइड करता हूँ एक, दो, तीन, चार, चार हो गए, और डिवाइड कर देता हूँ। टोटल मैंने इसको आठ पार्ट में डिवाइड कर दिया। तो इसका जो हर एक पार्ट होगा ना, ये टोटल फिगर तो एक ही है, इसके मैंने कितने टुकड़े किए हैं आठ, तो हर एक पार्ट यानी कि ये वाला वन बाई एट, ये भी one by eight, one by eight, her equal part एक फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। क्वेश्चन भी तो ये कह रहा है if a whole of whole या और एन ऑब्जेक्ट, कोई नंबर है whole divide into the equal part, इसको इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया तो ईच पार्ट एक फ्रैक्शन रिप्रेजेंट करेगा। ये बात बिल्कुल ठीक है, तो आंसर हो जाएगा हमारा ट्रू। और इसकी डेफिनेशन क्या लिखेंगे, fraction is a part of a whole. Fraction जो होता है वो होल का ही एक पार्ट होता है, तो ये बात हो जाएगी ट्रू। अब डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 51 को। बोला the place value of the digit at the tenth place is a ten times of the same digit at a ones place. Question ही क्या रहा है कि अगर प्लेस वैल्यू ऑफ कोई डिजिट है जिसका प्लेस वैल्यू जो टेंथ प्लेस का नंबर होता है ना, वो टेन टाइम्स होता है at the same digit at the ones place, जो वंस डिजिट पे कोई नंबर होता है उसका टेन टाइम होता है। ठीक है, तो मैंने कोई नंबर ले लिया, मान लो वन लिया, the place Value of one at ones place. एक की वंस प्लेस पे नंबर वैल्यू क्या होगी? एक ही होगी, क्योंकि वंस प्लेस को मल्टीप्लाई किया जाता है एक के साथ, तो वन वन ज़ा वन हो गई, ठीक। फिर इसी वन की मैं प्लेस वैल्यू लेता हूँ टेंथ प्लेस पे, the place value of one at tenth place पे, तो टेंथ प्लेस का मतलब होता है वन बाय टेन, मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया? वन बाय टेन आ गया। अब क्वेश्चन ये कह रहा है ये जो वन है ना, इसका कितना होता है? टेन टाइम्स होता है। कितना होता है? टेन टाइम्स होता है। इस चीज़ को हम वेरीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ लिखता हूँ मैं place value of ones number of times of tenth place. इसके लिए क्या करेंगे, जो वंस प्लेस है इसमें डिवाइड कर देंगे टेंथ प्लेस के नंबर का। डिवाइड करने का लॉजिक ये होता है कि डिवाइड को चेंज कर दो मल्टीप्लाई में, नंबर को कर दो रेसिप्रोकल, टेन बाई वन, तो कितना आ गया? टेन टाइम्स निकल के आ गया। और यही बात हमें क्वेश्चन में दे रखी है। सॉरी उल्टा कर दिया मैंने, यहाँ पे टेंथ प्लेस की वैल्यू निकालनी है, तो वंस की जगह आएगा टेंथ और यहाँ पे आएगा वंस, तो टेंथ प्लेस कितना हमारा वन बाय टेन, तो यहाँ पे आएगा वन बाय टेन और डिवाइड देंगे किसके, इसके अंदर वन का डिवाइड देंगे, ठीक। तो वन बाय टेन डिवाइड को चेंज कर दिया मल्टीप्लाई में, अब वन का रेसिप्रोकल वन ही होता है, कितना आया वन बाई टेन टाइम्स निकल के आया, जबकि क्वेश्चन में क्या करा है कि टेन टाइम्स होता है, टेन टाइम्स नहीं होता, वन बाई टेन टाइम्स होता है। तो गिवन स्टेटमेंट क्या हो जाएगी हमारी, फॉल्स हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि टेंथ प्लेस मैंने गलती से कंसिडर कर लिया कि वंस प्लेस का निकालना है, जबकि टेंथ प्लेस का निकालना हमें, ठीक। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू। बोले the place value of the digit at hundred place is one by ten times of the same digit at the tenth place. Same question आ गया उसी तरीके का हमारा, ठीक है। तो दोबारा से वैसे ही करेंगे हम। यहाँ पे मैंने लिखा the place value of one at tenth place, one की टेंथ प्लेस की वैल्यू निकालेंगे, वन को मल्टीप्लाई कर दिया वन बाय टेन के साथ, तो वन बाय टेन आ गया। The place value of one at hundredth place, hundredth place, तो वन को मल्टीप्लाई करेंगे वन बाय हंड्रेड के साथ, कितना आ गया, वन बाई हंड्रेड आ गया। हमें चेक किसकी करनी है यहाँ पे, हंड्रेड प्लेस की चेक करनी है, तो यहाँ पे लिखेंगे place value of Hundredth place of hundredth number of times of tenth place. तो हंड्रेड प्लेस वाले कितना आ रहा है? वन बाई हंड्रेड। इसमें डिवाइड करेंगे वन बाई टेन का, ठीक है, जिसकी पूछी है उसको आगे, जिसको जिसमें बताना है उसको रखेंगे पीछे। वन बाई हंड्रेड डिवाइड को चेंज कर देंगे मल्टीप्लाई में तो संख्या उल्टी हो जाती है। वन बाई टेन का टेन बाई वन हो जाएगी। ज़ीरो से ज़ीरो कर गया, कितना है? वन बाई टेन टाइम्स। और हमें क्वेश्चन में कितना दे रखा है? वन बाई टेन टाइम्स। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ट्रू हो जाएगा। क्लियर? आप डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री। बोला the decimal three point seven two five equal है थ्री पॉइंट सेवन टू के, क्या ये करेक्ट फॉर्म है इसकी? चलो जी चेक करते हैं। थ्री पॉइंट सेवन टू फाइव ये इसके इक्वल आएगा या नहीं, ये हमें चेक करना है। देखो ये अप टू टू डेसिमल तक दे रखा है, तीन है। अगर पॉइंट के बाद का तीसरा डिजिट अगर ये पाँच या पाँच से ज़्यादा हो तो इसे वन मान के आगे वाले नंबर में ऐड कर देते हैं। क्या मान के? वन मानकर। कब करते हैं? जब ये नंबर पाँच या पाँच से ज़्यादा हो। तो पाँच ही वन मान के आगे वाले में ऐड कर देंगे, सेवन थ्री। क्वेश्चन क्या आ रहा है? ये सेवन टू होगा, जबकि हो कितना रहा है सेवन थ्री, दोनों इक्वल नहीं है, तो यानी कि गिवन स्टेटमेंट फॉल्स होगी। इसकी जो करेक्ट फॉर्म होगी वो ये वाली होगी, ना कि ये वाली होगी। क्लियर? अब डिस्कस करें क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर। बोला the decimal form of twenty five upon eight, उसकी ये होगी, इसकी डेसिमल फॉर्म में भी बता रखी है। तो चेक करते हैं, ट्वेंटी फाइव में एट का डिवाइड करते हैं। देखो ज़रा, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, वन बच गया। बचने के बाद हमने लगा दिया डेसिमल, डेसिमल लगने के बाद एक ज़ीरो आ जाती है, फिर डिवाइड देंगे एट वन ज़ा एट। जब तक हमारा डिवाइड चलता रहेगा हम डेसिमल के बाद एक नंबर एक ज़ीरो उतारते रहेंगे। दो बच गया, डेसिमल लगा उतारा ज़ीरो, एट टू ज़ा सिक्सटीन, फोर बच गया, डेसिमल लगा फिर ज़ीरो उतार दी, एट फाइव ज़ा फोर्टी। तो हमारा जो आंसर आया वो आया थ्री पॉइंट वन टू फाइव। इसमें भी ये दे रखा है, तो गिवन स्टेटमेंट क्या हो जाएगी हमारी, ट्रू हो जाएगी। और इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।